Hello traders, welcome to CPR trading YouTube channel. I hope आपने आज इस मार्केट में आज भी प्रॉफिट बनाया होगा, ठीक है। और हमने कितना प्रॉफिट बनाया सब कुछ मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आज के ऊपर लॉजिक बताता हूँ, ठीक है। ये है end of the day chart. इस पर पहले मैं बताने वाला हूँ कि आज Nifty bank Nifty कैसे परफॉर्म किया, हमें कहाँ पे ट्रेड लेना चाहिए और कौन-कौन सा सेटअप मार्केट में बना और जब मार्केट कंसोलिडेट कर रहा था तो उस वक्त आप क्या कर सकते थे, ठीक है। इसलिए I hope आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें, मैं सब कुछ आपको बताऊंगा। चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि हमने आज ट्रेड लिया, तीन चार ट्रेड लिया, वहाँ से हमारा जो स्टॉप लॉस हिट हुआ वो कैसा हमारा स्टॉप लॉस गया आपको अब सबसे पहले मैं दिखाता हूँ, ठीक है। आप यहाँ पे गौर से देखना, ठीक है। इस क्यों मैं दिखा रहा हूँ आपको ये ध्यान देना है। स्टॉप लॉस मैं कितना का दिया हूँ फर्स्ट ट्रेड में, दस पॉइंट का, ठीक है। सेकेंड ट्रेड में मैं स्टॉप लॉस कितना दिया हूँ, बीस पॉइंट का, ठीक है। दो स्टॉप लॉस हिट हो गया, ठीक है। पहला दोनों ट्रेड का हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया वॉलेटिलिटी की वजह से या फिर आप बोलो प्रीमियम डीके की वजह से हमारा स्टॉप लॉस कितना गया, तीस पॉइंट का। दो ट्रेड में हमारा स्टॉप लॉस तीस पॉइंट का गया। उसके बाद आपका क्या है ना कि डायरेक्शन हमेशा सही होना चाहिए। अगर आपका डायरेक्शन सही है तो फिर आप मार्केट में ट्रेड करोगे तो आप एंट्री भी कर सकते हो। जैसे कि हमने क्या किया था कि पाँच सौ पंद्रह पे यहाँ पे बाई दिया था, ठीक है, पाँच सौ पंद्रह बाई दिया था और बीस रुपये का एसएल था, हमारा एसएल हिट किया। उसके बाद मार्केट क्या किया, फिर ऊपर जाने लगा। तो मैं क्या किया कि यहाँ दे दिया री एंट्री पाँच सौ बाईस पे, आप फिर से री एंट्री कर सकते हो, ठीक है। पाँच सौ बाईस वाला कहाँ तक गया है आप नीचे देखो, छः सौ पचास, ठीक है, छः सौ पचास गया कहाँ तक, मैं दिया था पाँच सौ बाईस पे, छः सौ पचास पे गया है, मैं पाँच सौ बाईस पे दिया था, ठीक है। तो आप समझ सकते हो कि ये क्या मोमेंटम आपको यहाँ पे मिलेगा और ये कब आपको मिलेगा, जब आपको अच्छा से चार्ट पता होगा, चार्ट ट्रेडिंग आप अच्छा से करोगे, ठीक है। तो अगर आपको हमारे ट्रेनिंग भी ज्वाइन करना है ना तो आप ज्वाइन कर सकते हो। CPR के बारे में आपको बहुत सारा चीज़ सीखने को मिलेगा और live market में मैं आपको सिखाता हूँ, ठीक है। उस वक्त भी आप मार्केट का टाइम लाइव हमारा देख सकते हो, आपको चैनल पे हमारा लाइव मिल जाएगा, ठीक है। लाइव स्ट्रीमिंग live market में होता है। अब आज के लॉजिक समझते हैं। फर्स्ट कैंडल को आप ध्यान दो, कैंडल ओपन होता है CPR के नीचे, ठीक है। CPR के नीचे ओपन होने से क्या होता है, लोगों को लगता है कि मार्केट क्या है, बेयरिश, ठीक है। उसके बाद क्या करता है candle, previous day high R one का जो जोन है वहाँ पे हाई लगाता है और रिवर्सल आता है। तो अगर यहाँ पे आप अच्छा स्काल्पर हो, अगर यहाँ पे आप ट्रेड ले सकते थे तो यहाँ आपका होना चाहिए था बाई, इसके ऊपर आपका एसएल होना चाहिए डे हाई के ऊपर, टारगेट आपका CPR होना चाहिए था। ये हुआ पहला ट्रेड। अब दूसरे ट्रेड के मैं बात करता हूँ। उसके बाद मार्केट क्या किया, इनसाइड कैंडल बनाया यहाँ पे, ठीक है। इनसाइड कैंडल का लो ब्रेक हुआ, यहाँ पे आप पुट की तरफ जाओगे तो यहाँ पे आप हो चुके हो ट्रैप, ठीक है। ट्रैप जो हुए हो तो वो कैंडल कहाँ पे ट्रैप बना, वीकली CPR का टॉप CPR। ये सब चीज़ जो बारीकी है ना आपको ध्यान रखना। हमारा भी स्टॉप लॉस यहीं पे गया था, ठीक है, इसलिए ये सब चीज़ आपको ध्यान रखना कि वीकली CPR पे मार्केट ने क्या किया, सपोर्ट ले लिया, ठीक है। अब मार्केट सपोर्ट लिया तब हमारा एक ट्रैप सेटअप बनता है जिसमें क्या है कि हमारा यहीं पे कॉल की तरफ एंट्री हो जाएगा।
ठीक है। और इसमें सबसे पहला टारगेट क्या होता है, डे हाई, ठीक है। करंट डे हाई सबसे पहला टारगेट अपना होगा, और अगर ये निकलता है तो और ऊपर आप स्टॉप लॉस अपना ट्रेल करते रहो, तो इसमें आपको प्रॉफिट हो सकता था। अब क्या है कि अब मार्केट एक जोन में यहाँ पे फंसा, ठीक है, मार्केट यहाँ पे एक जोन में फंसा। इस जोन में फंसने के बाद मार्केट क्या किया, पूरा दिन भर टाइम पास किया और थोड़ा सा इधर आपको मोमेंटम दिखा, यहाँ पे आपको एक ट्रेंड लाइन दिख रहा होगा, ठीक है, इधर आपको एक ट्रेंड लाइन दिख रहा होगा, और इधर भी अगर आप देखोगे तो इसी चैनल में मार्केट बहुत टाइम तक मूव करता रहा। अब चलिए मैं Nifty के चार्ट के ऊपर चलता हूँ। Nifty भी आप देखोगे तो सिमिलर चार्ट आपको Nifty में दिखेगा, ठीक है। Nifty में आपको सिमिलर चार्ट दिख रहा है। मार्केट नीचे क्या किया, डेलो ये बना था, डेलो ट्रैप किया, लास्ट स्विंग को ब्रेक किया। जब भी कोई आपको बड़ा कैंडल मार्केट में दिखेगा तो आपको ये समझने की कोशिश करना कि यहाँ पे कुछ लोग ट्रैप हुए हैं, इसलिए मार्केट में इतना बड़ा कैंडल बना है, ठीक है। कैंडल बड़ा बना, उसके बाद क्या हुआ, डे हाई भी मार्केट के यहीं से निकल गया, यहाँ पे बाई बना, मार्केट एन पैटर्न बना बनाकर हाई पे जाकर क्लोज किया, ठीक है। अब डिसाइड करते हैं कल हम लोग क्या कर सकते हैं। तो ये bank Nifty का चार्ट है, यहाँ पे सारा लेवल लगा हुआ मंथली CPR वीकली CPR। तो अगर आप देखोगे तो मार्केट वीकली CPR से ऊपर है, मार्केट मंथली CPR से ऊपर है, मतलब मार्केट सुपर बुलिश है, ठीक है। अब जब मार्केट सुपर बुलिश है तब हमारा काम क्या रह जाता है, सारा चार्ट यहाँ पे लगा हुआ है, हमें अब क्या करना है, डेली टाइम फ्रेम पे चलना है, ठीक है, क्योंकि जब भी अपन चार्ट ट्रेडिंग करते हैं तो हायर टाइम फ्रेम से करते हैं, ठीक है। हायर टाइम फ्रेम पे आने के बाद हमें यहाँ पे क्या आ रहा दिमाग में कि जब मार्केट इस कैंडल के हाई को निकाला, ठीक है, प्रीवियस डे कैंडल के हाई को निकाला जो कि डोजी कैंडल बना हुआ था, इसके हाई को निकाला, तो मार्केट वन वे यहाँ से यहाँ तक रैली देके गया, जो हमारा टारगेट था यहाँ से टारगेट कंप्लीट हो गया। अब अगर मार्केट यहाँ से निकलता है तो पहला यहाँ से क्या आएगा, यहाँ से निकलता है तो आपको 500 पॉइंट का प्रॉफिट ऊपर दिख सकता है, ठीक है। वो निकला तो फिर 400 पॉइंट का आपको और ऊपर प्रॉफिट दिख सकता है। तो ये है कि अगर रैली करेगा तो आपको बहुत प्रॉफिट देकर जाएगा। हमें यहाँ पे मूविंग एवरेज लगाना है। क्यों लगाना है मूविंग एवरेज, यहाँ पे आप देखो क्या हो रहा कि 20 मूविंग एवरेज जो कि नीचे आया था 50 से, मतलब मार्केट नेगेटिव होने वाला था, वहाँ से मार्केट फिर से रिवर्स करके ऊपर चला जाता है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, देखिए अब हमें करना यह है कि वन आवर के टाइम फ्रेम में चलना है। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक बार CPR भी लगा लेता हूँ, ठीक है, ताकि आप लोग भी थोड़ा क्लियर रहो। CPR में लगा दिया, आप देख रहे हो CPR का मार्केट क्रॉस कर चुका है, ठीक है। यहाँ से निकलता है, CPR का लेवल कहाँ है, 41,185, ठीक है। लेकिन उससे पहले हमारा रेसिस्टेंस, दो रेसिस्टेंस है, ये हमारा इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है, यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करेंगे या फिर स्टॉप लॉस उसके ऊपर ट्रेल करेंगे जैसे मार्केट मूव करेगा। अब हमें वीकली CPR के ऊपर आना है, वीकली CPR के ऊपर आएंगे और यहाँ पे टाइम फ्रेम वन आवर का कर देंगे, ठीक है।
अब हमें यहाँ पे क्या पता चल रहा है, आप सब कुछ के ऊपर ध्यान देना, ठीक है। सब कुछ के ऊपर मतलब मूविंग एवरेज के ऊपर भी आपको ध्यान देना है, आपको CPR के ऊपर भी ध्यान देना है। ये जो आपको ब्लू लाइन दिख रहा है ये मंथली टॉप CPR, ठीक है, जो मंथली टॉप CPR है वो यहाँ पे क्या किया था, वहाँ से एक बड़ा सेलिंग आया था मार्केट में, ठीक है। छः तारीख को यहाँ से मार्केट में सेलिंग आया था बहुत बड़ा। आज मार्केट क्या किया, उसके ऊपर ब्रेक किया और यहाँ पे हैमर कैंडल बनाया, इसके हाई को ब्रेक किया, टारगेट अचीव कर दिया, ठीक है। अब अगर यहाँ पे देखोगे तो 200 मूविंग एवरेज यहाँ पे फ्लैट है, ठीक है। जब भी 200 मूविंग एवरेज फ्लैट रहता है तो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस का वो काम करता है। अब हमें क्या करना है कि पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे चलना है और टुमारो CPR लगाना है, ठीक है। हमने टुमारो CPR लगा लिया, हमें टाइम फ्रेम पे चल के पाँच मिनट लगा लेना है। अब यहाँ आपको क्या समझ में आ रहा कि प्रीवियस डे हाई यहाँ पे है, आर वन यहाँ पे है, मतलब कि R one previous day high के बीच में 200 पॉइंट का गैप है, ठीक है। और जब तक market previous day high R one को क्रॉस नहीं करता अच्छे से तो मार्केट साइडवे रह सकता है, ये चीज़ में भी आपको पता होगा। तो कल आपको एक साइकोलॉजिकल नंबर चालीस हज़ार यहाँ पे दिख रहा, ठीक है। तो अगर मार्केट इधर ही कहीं ओपन होता है, गैप अप ओपन होता है, ठीक है, सौ दो सौ पॉइंट का गैप अप ओपन होता है और फर्स्ट कैंडल ही अगर आपको नेगेटिव दिखता है या फिर इनसाइड कैंडल कोई दिखता है तो इधर आपका सेलिंग बनेगा, वो गैप फिल करेगा या फिर वो ट्वेंटी मूविंग एवरेज पास आने का कोशिश करेगा, ठीक है। आपको समझ में आ गया कि आपको क्या करना चाहिए। सेकेंड केस बताता हूँ कि अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो जाता है, ठीक है, तो लास्ट स्विंग अपना मार्केट का क्या था ये, ठीक है, लास्ट स्विंग मार्केट का ये था। अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है और इसके नीचे मार्केट आता है तो फिर अपन टारगेट यहाँ तक देख सकते हैं, ठीक है, मंथली CPR का टॉप CPR, क्लियर है। अब मैं बात करता हूँ अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, अगर मार्केट इसी जोन में ओपन होता है जहाँ मार्केट क्लोज किया है, तो लास्ट कैंडल जो हैमर बनाना इस कैंडल कैंडल के ऊपर ओपन होते ही, मतलब प्रीवियस डे हाई के क्रॉस करते ही आप कॉल की तरफ बैठ सकते हो, ठीक है। पहला आपका टारगेट सौ पॉइंट का यहाँ पे होना चाहिए, मतलब फोर्टी थाउजेंड वन हंड्रेड का थोड़ा सा नीचे और फोर्टी थाउजेंड टू हंड्रेड के पास आपका पहला दूसरा टारगेट होना चाहिए। और अगर ये सारा टारगेट निकालता है तो फिर टारगेट आपका क्या आएगा, forty thousand five hundred twenty seven, फिर forty thousand nine hundred twenty nine. तो ये सारा लेवल आपके सामने है। अगर आपको हमारा टेलीग्राम ज्वाइन करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप ज्वाइन कर सकते हो, हमारे साथ live market में ट्रेड भी कर सकते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.